Welcome to my channel deepcomputereducation. Friends, previous class में हमने MS Excel में date and time functions start किए थे और आज की क्लास में हम कुछ time फंक्शंस सीखने वाले हैं। तो आइए चलते हैं, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। Excel ओपन कर लेंगे। डेट एंड टाइम फंक्शंस की आज हमारी सेकंड क्लास है, जिसमें हम कुछ आज टाइम फंक्शन सीखने वाले हैं। और आज का फर्स्ट फंक्शन है time function. Create a time with hours, minutes and seconds, यानी आवर्स, मिनट्स एंड सेकंड की मदद से हम टाइम को क्रिएट कर सकते हैं। इसका सिंटैक्स है hour, minute and second. So ये कुछ आवर दिए गए हैं और हमारे पास मिनट अवेलेबल है और सेकंड है। हम रिजल्ट में यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करेंगे टाइम फंक्शन का। Equals to time, tab press करेंगे, फॉर्मूला ओपन हो जाएगा। Then hour comma minute comma second, then bracket close and press enter. देखिए यहाँ पे टाइम क्रिएट हो चुका है। अब इसको हम यहाँ पे नीचे तक ड्रैग करा देंगे तो देखिए ये सभी जो आपका टाइम है, टोटल टाइम ये आपका क्रिएट हो चुका है ड्रैग करने से। यहाँ पे जो ये आर दिए गए हैं ये 24 आवर क्लॉक के हिसाब से हैं और जो आपके ये रिजल्ट में आपको शो हो रहा है ये ए एम पी एम फॉर्मेट यानी 12 आवर क्लॉक के हिसाब से शो हो रहा है आपको। और यहाँ पे आप कोई सी भी फॉर्मेटिंग, जैसे मैंने आवर मिनट एंड सेकंड की यहाँ पे भी फॉर्मेटिंग दी हुई है, तो आप अपने अकॉर्डिंग फॉर्मेटिंग दे सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे इन सभी सेल्स को पहले सिलेक्ट कीजिए, देन आप नंबर वाले डायलॉग बॉक्स से इस एरो के लॉन्चर से आप यहाँ पे नंबर के टाइम में जाके कैटेगरी में आप कोई सा भी यहाँ पे फॉर्मेट सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने यहाँ पे अभी फर्स्ट फॉर्मेट ये वाला सिलेक्ट किया हुआ है, देन आप इसे ओके कराएंगे तो यहाँ पे आपका फॉर्मेट अप्लाई हो जाएगा। देखिए यहाँ पे eight hour zero minute and twelve second, तो देखिए eight hour zero minute and twelve A M, eighteen hour fifteen minute zero second. So eighteen का मतलब हो गया ये ट्वेंटी फोर आवर क्लॉक के हिसाब से, इसे ट्वेल्व आवर क्लॉक के हिसाब से करेंगे तो ट्वेल्व इसमें से डिडक्ट कर दिया जाएगा। So eighteen minus twelve is six, six fifteen P M and twelve hour five minute, so twelve five and forty five seconds and twenty four hour minus three minute का मतलब हो गया eleven fifty seven P M. Twenty four hour and minus one twenty minute का मतलब हो गया ट्वेंटी फोर में से ट्वेल्व डिडक्ट करेंगे तो ट्वेल्व आएगा एंड ट्वेल्व में से हम टू आवर माइनस वन ट्वेंटी का मतलब हो गया टू आवर हम डिडक्ट करेंगे तो हो गया टेन जीरो एंड ट्वेंटी सेकेंड्स। और वन ट्वेंटी मिनट्स का मतलब हो गया टू आवर एंड सिक्सटी मिनट्स का मतलब हो गया वन आवर। तो ये सभी रिजल्ट आपको यहाँ पे शो कर रहे हैं। अब हम यहाँ पे सेकंड फंक्शन देख लेते हैं।
So today's second function is time value function. The Excel time value function converts a time represented as text into a proper Excel time. So time value function time को जैसे रिप्रेजेंट किया जाता है टेक्स्ट में, इसको एक प्रॉपर Excel Time में चेंज कर देता है और इसका सिंटैक्स है Time टेक्स्ट। जैसे देख लीजिए यहाँ पे कुछ इनपुट्स दिए गए हैं। यहाँ पे हम यहाँ पे Timevalue का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, equals to time value time text, इसका सिंटैक्स है bracket close and press enter. यहाँ पे हम इसे नीचे तक ड्रैग करा देंगे तो देखिए सभी रिजल्ट आपको शो हो जाएंगे। 7:50 PM, so 7:50 and 0 seconds, 10 AM, 21:20, so 9:20 PM। So सारे AM PM format में यहाँ पे आ चुके हैं। 18 जुलाई यहाँ पे डेट के साथ Time दिया गया तो डेट को इग्नोर कर देता है। 0:20, 12:20 AM and 23 11 PM। तो Timevalue ने इसको एक प्रॉपर Excel Time में कन्वर्ट कर दिया है। अब हम नेक्स्ट फंक्शन देख लेते हैं, hour function. Get the hour as a number 0 to 23 from a time. So 0 to 23 हम नंबर के अकॉर्डिंग हम Time जो है वो यहाँ पे ले सकते हैं Hour के जैसे। सो यहाँ पे जो सिंटैक्स है वो सीरियल नंबर है। यहाँ पे जैसे कि कुछ Time में कुछ एग्जाम्पल दिया गया है, ए एम पी एम में दिए गए हैं। यहाँ पे हम रिजल्ट में फॉर्मूला अप्लाई करेंगे Hour का, क्योंकि हमें यहाँ पे Hour चाहिए। सीरियल नंबर हम ले लेंगे, यहाँ पे ब्रैकेट करा देंगे close and press enter. Then हम इसे नीचे तक ड्रैग कराएंगे तो देखिए सभी Hour यहाँ पे आ चुके हैं जो कि 0 टू 23 के बीच में है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 12:30 AM, जो 12 AM होता है वो मिडनाइट वैल्यू है, सो मिडनाइट को इग्नोर करता है, इसलिए यहाँ पे आपको 0 शो कर रहा है। 12 PM का यहाँ पे एज इट इज रहता है 12, और 10 PM में यहाँ पे Hour बनाने के लिए हम इसमें 12 को प्लस कर देंगे क्योंकि हमें अभी 24 Hour क्लॉक के हिसाब से Hour चाहिए। सो 12 को यहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा 22। 11:30 AM as it is रहेगा 11। यहाँ पे Minute को देख सकते हैं आप, इग्नोर किया जा रहा है और Hour केवल ओनली आपको Hour को शो करता है ये फंक्शन। 5:45 PM में वही 12 ऐड कर दिया जाएगा तो 17 Hour and 8 AM as it is 8:30। यहाँ पे अगर कोई भी वैल्यू 23 से ज़्यादा है तो जैसे कि यहाँ पे आपको 30 शो हो रहा है तो यहाँ पे 24 से उसको डिवाइड कर दिया जाता है एंड जो रिमाइंडर यहाँ पे आपको शो होता है, जो रिमाइंडर आपको बचता है वही आपका Hour वैल्यू होती है, यानी कि 6 Hour. यानी कि 30 को जब हम 24 से डिवाइड करेंगे तो जो रिमाइंडर होगा 6, वही Hour वैल्यू होगी। तो इस टाइप से आप Hour को निकाल सकते हैं इस फंक्शन की मदद से। अब हम नेक्स्ट फंक्शन देख लेते हैं, Our next function is minute function. Get minute as a number 0 to 59 from time. So minute को एक नंबर की तरह हम यहाँ पे ले सकते हैं 0 टू 59 Time में से, और इसका सिंटैक्स है सीरियल नंबर। यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए कुछ यहाँ पे Time दिए गए हैं, यहाँ पे रिजल्ट में Minute का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। Equals to minute, serial number में हम ये ले लेंगे, bracket close and press enter. नीचे तक हम इसको ड्रैग करा देंगे तो ये सभी रिजल्ट शो कर जाएंगे। आर में जैसे कि यहाँ पे वो Minute को इग्नोर कर रहा था, सेकंड्स को इग्नोर कर रहा था, ओनली आर शो कर रहा था, ऐसे ही Minute में ये आर को इग्नोर करेगा, ओनली आपको Minute शो करेगा। जैसे कि 12 Hour एंड 40 मिनट्स में आपको कौन से Minute शो हो रहे हैं, 40। 11 ए एम में 0, क्योंकि यहाँ पे 0 है, एंड 7:47 पी एम में 47 मिनट्स। यहाँ पे आपको सारे जो भी मिनट्स हैं वो शो करेगा ये फंक्शन। डेट एंड Time में डेट को इग्नोर करेगा, आर को इग्नोर करेगा, ओनली आपको Minute शो करेगा 15। 16:12 में 12 Minute, 27:54 में 54 मिनट्स। तो इस टाइप से आप मिनट्स को शो कर सकते हैं इस फंक्शन की मदद से। अब हम आज का लास्ट फंक्शन देख लेते हैं। Today's last function is second function. Get the second as a number 0 to 59 from time. जैसे कि हमने मिनट्स शो करे थे, आर शो करे थे, ऐसे आप second भी ले सकते हैं इस फंक्शन की मदद से 0 टू 59 के बीच में। और इसका सिंटैक्स भी है सीरियल नंबर। यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए कुछ Time दिए गए हैं। अब हम यहाँ पे second निकाल सकते हैं इसके थ्रू, इक्वल्स टू, यहाँ पे हम फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं second का, टैब प्रेस करेंगे, सीरियल नंबर हम ये ले लेंगे, bracket close and press enter. और हम यहाँ पे इसे नीचे तक ड्रैग करा देंगे तो देखिए सभी second आपको यहाँ पे शो कर जाएंगे। आर में Minute एंड second इग्नोर हुए थे एंड Minute में आर इग्नोर हुए थे और second में आपके आर और Minute दोनों इग्नोर होंगे। जैसे कि 001 में 1 second, 10, 30, 45 second में 45 second आ चुका है, 5 आवर्स 18 मिनट्स एंड 50 सेकेंड्स में 50 शो कर रहा है, and 14 minute 35 second, 35 minute and forty, 55 second में 55 second, एंड यहाँ पे 15 second, यहाँ पे, यहाँ पे देखिए डेट एंड Time में डेट इग्नोर हो चुकी है और यहाँ पे 8 Hour एंड 45 मिनट्स, यहाँ पे second शो नहीं कर रहे हैं तो second को क्या ले लेगा ये 0। तो ओके, इस टाइप से आप यहाँ पे second निकाल सकते हैं इस फंक्शन की मदद से 0 टू 59 के बीच में।
देखिए आई होप आपको ये सभी फंक्शंस अब समझ में आ गए होंगे, आपने स्टार्टिंग से इनको समझा with examples. So okay friends, आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। Thanks for watching this video and keep watching and keep learning my channel videos and subscribe to my channel, जिससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियोस अपडेट्स मिलते रहेंगे।